स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में और आज के हम 16 वीडियो अपने वोकेबलरी की 16 वीडियो स्टार्ट करते हैं और हर वीडियो में जैसे कि हम पांच वर्ड वोकैब के करते आ रहे हैं, कैसे विद Trick या फिर विद की के साथ, ताकि आप लोगों को वो वर्ड याद करने में आसानी हो जाए। तो बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ओके, जो पहला जो वर्ड है वो है सियर। पहला जो वर्ड है वो है सियर और इस वर्ड का मतलब है झुलसा देना यानी जलाना। और इसको हम याद करने वाले हैं सियर को सर से। सर जो हमें पढ़ाने वाले सर, ये मतलब हमारी खोपड़ी की बात नहीं कर रहे हैं, ये सर जो पढ़ाते हैं, एस आई आर यहाँ पे लिख देता हूँ सर, इससे हम याद करने वाले हैं इसको। और सर का मतलब जैसे हिंदी में बोलते हैं श्रीमान। तो ओके, हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हम यहाँ पर करते हैं, हमारे सर ने हमको हमको झुलसा झुलसा दिया। क्यों झुलसा दिया भैया? क्योंकि काम नहीं करके आए थे और धूप में खड़ा कर दिया तो झुलसा दिया। सियर, सियर का मतलब होता है झुलसा देना और हमने इसको याद किया सर से। सर ने क्या किया? सर ने हमको क्या किया? झुलसा दिया। यहाँ पर की भी आ गई, ये की आ गई और यहाँ पर इसका मीनिंग भी आया। क्लियर? तो फर्स्ट वर्ड के बाद हम सेकंड वर्ड की तरफ चलते हैं। ये मुझे लगता है कि ये वाला जो वर्ड है वो काफी लोगों को आता होगा, पाम। यहाँ पर एल जो है वो साइलेंट होता है, पाम। क्लियर? और इसका मतलब होता है हथेली। ये बहुत इजी वर्ड है, बहुत ज़्यादा इजी वर्ड है, फिर भी हम इसको Trick के थ्रू करेंगे। ओके, पाम, इसको हम याद करने वाले हैं आम से, आम से हम याद करने वाले हैं और एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। आम हथेली पर, आम हथेली पर रख कर खाओ, आम हथेली पर रख कर खाओ, क्योंकि काफी ज्यादा मजा आएगा। क्लियर? ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं पाम जिसका मतलब होता है हथेली और हमने इसको याद किया आम से और आम हथेली पर, यहाँ पर इसकी की भी आ गई और मीनिंग भी आ गया। क्लियर? यहाँ पर बहुत इजी वर्ड है ये वाला, तो बहुत ज्यादा इजी वर्ड है। क्लियर? सेकंड, सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड जो वर्ड है vice, vice. Clear? Vice principal आपने सुना होगा, हमारे स्कूल में वाइस प्रिंसिपल होते थे। तो यहाँ पर जो है वाइस चेयरमैन भी होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट भी होते हैं, तो ऐसी चीज़ों को देख लेंगे। तो वाइस, वाइस का मतलब होता है अवगुण और बुराई, अवगुण या बुराई। क्लियर? और इस वर्ड को हम याद करने वाले हैं, वाइस से ही हम याद करेंगे, जो वाइस प्रिंसिपल होते हैं उसी से ही। क्लियर? ओके, अब इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हमारे, हमारे वाइस प्रिंसिपल, मैं पी ही लिख रहा हूं ताकि आप लोग इससे मतलब ज्यादा लंबा हो जाएगा। हमारे वाइस प्रिंसिपल में, हमारे वाइस प्रिंसिपल में कोई बुराई नहीं है भैया, बहुत सीधे साधे हैं, कोई बुराई नहीं है। काफी सारे लोगों का मन किया होगा यहाँ पर बुराई ये नहीं काट दो सर। ओके, हमारे वाइस प्रिंसिपल में, वाइस प्रिंसिपल यहाँ पे वाइस इसकी की भी आ गई और बुराई यहाँ पर इसका मीनिंग में आ गया। क्लियर? ये था वर्ड वाइस। अब इसके बाद चलते हैं हमारे चौथे वर्ड यानी फोर्थ वर्ड के ऊपर। ये है मेंडिकेंट, मेंडी मेंडिकेंट, क्लियर। ओके, इसका मतलब होता है भिखारी या भिक्षुक, भीख मांगने वाला, क्लियर, मेंडिकेंट। और इस वर्ड को हम याद करेंगे मंडी, मंडी जो होती है ना मंडी, जहां पर किसान अपनी फसल बेचते हैं, मंडी काठ, ओके काठ, क्लियर। एक नाम है मंडी काठ, उसका, उसका नाम है मंडी, कोई मंडी है जिसका नाम काठ है, ओके। काठ मंडी, काठ मंडी में, काठ मंडी में बहुत भिखारी, बहुत भिखारी हैं, बहुत भिखारी हैं। काठ मंडी, यहाँ पर इसकी की भी आ गई और यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया, क्लियर। ओके, ये फोर्थ वर्ड के बाद हम इस वीडियो के लास्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। ये है acquit, acquit, okay okay acquit, clear. ये अक्विट, इसका मतलब होता है दोष मुक्त कर देना या फिर बरी कर देना। जो, अ, कोर्ट जो करता है वो द-, मुफ्त कर, मतलब कि आज़ाद कर देता है, बरी कर देता है केस में से। तो इसको ऐसे लेते हैं, इसका हम याद करने वाले हैं, अक्विट को हम याद करने वाले हैं एक, एक कोर्ट, एक कोर्ट से, क्लियर। अब इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक कोट, एक कोट की चोरी, एक कोट की चोरी का दोष, एक कोट की चोरी का दोष जो मुझ पर था, एक कोट की चोरी का दोष, ताकि मुझे लगा जगह नहीं बच, बच पाएगी, मुझ पर था, ओके, तो जगह नहीं रहा बच पाई, ओके क्या करें, क्या करें, यहाँ ही लिख देते हैं। जज ने, जज ने मुझे, जज ने मुझे उससे, उससे दोष मुक्त कर दिया, दोष मुक्त, यहाँ पर लिख रहा हूं मैं, दोष मुक्त कर दिया, क्लियर। के मैंने साथ ही साथ डिक्टेट भी किया है, आप लोगों को, आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी, बहुत ज़्यादा गंदी लिखाई है मेरी, क्लियर। ओके, एक्विट, एक्विट हो गया यहाँ पे। ओके, एक बार जल्दी से पांचों वर्ड को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पहला जो वर्ड है सियर, सियर का मतलब होता है झुलसा देना, और हमने इस वर्ड को किया सर से, और हमारे सर ने हमें क्या कर दिया, हमको झुलसा दिया। सेकेंड वर्ड जो है वो है पाम, इसके अंदर एल जो है वो साइलेंट है, इसका मतलब होता है हथेली, और हमने इसको याद किया आम से, आम हथेली पर रखकर खाया करो, क्यों? क्योंकि भाई साहब बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। वाइस, वाइस जिसका मतलब होता है अवगुण, बुराई, और हमने इसको याद किया वाइस से ही, जो वाइस प्रिंसिपल होते हैं हमारे स्कूल में, हमारे कॉलेज में, जो इसका मतलब हमने इस, अ, इसका एग्जाम्पल के थ्रू समझा, हमारे वाइस प्रिंसिपल में कोई बुराई नहीं है, आप चाहें तो नहीं को काट सकते हैं, आपकी इच्छा है। मेंडिकेंट, मेंडिकेंट का मतलब होता है भिखारी, भिक्षुक, और मेंडिकेंट को हमने याद किया मंडी काट, और एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको समझा कि काट मंडी में बहुत ज़्यादा भिखारी हैं। एक्विट, जो इस वीडियो, इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड हमने किया एक्विट, एक्विट का मतलब होता है दोष मुक्त कर देना, एक, अ, हमने इसको याद किया एक कोर्ट से।
एक कोर्ट की चोरी का इल्ज़ाम जो मुझ पर था उससे जज ने क्या कर दिया, मुझे दोष मुक्त कर दिया। क्लियर हुआ? ये हो गए आज के पांच वर्ड। आई होप सो आप लोगों को ये पांचों वर्ड अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। और इस वीडियो की अगर पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को टेलीग्राम का, फेसबुक का, वहाँ के लिंक मिल जाएंगे, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएगी। और ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। आई होप सो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप सो मुझे नहीं बोलना था, वो पहले बोल चुका था। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में।